आज का जो विषय है जिसके बारे में हम बात करेंगे, कई लोगों का जो जीवन होता है ना, वो एक तरह के श्राप जैसा बीतता है है ना। बचपन से ही जब से होश संभाले होते हैं तो घर के भी हालात ठीक नहीं होते। कई बार लोगों के फादर साहब के काम नहीं चलते होते, कभी इधर से उधारी कभी उधर से उधारी ले लेके ले लेके कहीं ना कहीं बड़े हुए। जब बड़े हुए कि सोचा कि चल भाई मैं अपने पैरों पे खड़ा हो जाऊंगा, कुछ ना कुछ अपना बना लूंगा, लेकिन तब भी किस्मत साथ नहीं देती। बजाय बावजूद के कहते ना एक इंसान ने कड़ी मेहनत करने को तैयार है, कभी इधर धक्के खा रहा है कभी उधर धक्के खा रहा है। कई लोगों की जो स्ट्रगल है वो रिश्तों के तौर पे बीतती है। घर पे कहते ना एक एक जो घर का सपोर्ट मिलना चाहिए, कभी सपोर्ट नहीं मिलता। एक लड़की सोचती कि चल भई अब मैं शादी करके कहीं ना कहीं सेटल हो जाऊंगी, तो वहां पर बाप रे बाप, मतलब कहते हैं ना सिचुएशनें तो बनती हैं, सिचुएशनें तो बनती हैं। आज जो चीज आपको मैं बताने जा रही हूं अलग लेवल की चीज है भाई, अलग लेवल की चीज है। एक इंसान का जब शनि नेगेटिव हो गया, हालांकि मैं एक आपको बात बताती हूँ, ठीक है, जब मैं कंसल्टेशन करती हूँ, नहीं मैडम हमारा तो ना बस शनि ऐसे करके है ना, मतलब हमारी ना वो हाँ साढ़े सती चल गई। मैं कहा भैया एक चीज़ छोटी सी बताओ कि आपका जो ये पीरियड था, मतलब 2020 से 21 में, इसमें मोटा पैसा आया होगा, टनाटन मामला गया होगा। हाँ जी हाँ जी शाइना जी। अरे भाई जब हाँ जी हाँ जी शाइना जी तो तब शनि कहाँ गया? पहली चीज़ तो मैं आपको ये सम, समझा दूं कि एक शनि थोड़ा बैठा पतरी में तो दूसरे ग्रह कर क्या रहे हैं, अगर उनका कोई लेना देना ही नहीं है, सीधी सी बात है, है ना। लेकिन अगर हम एक ओवरऑल पीरियड देखते हैं, जैसे किसी की किसी का काम बहुत बढ़िया चल रहा था, सब हालात बहुत अच्छे थे, लेकिन कभी जैसे ही एक शनि की दशा आई, शनि शनि ऐसे ऐसे कहते ना किल्लत हो गई कि क्या ही बताएं। एक दूसरी चीज, जैसे मान लो तीसरे घर पे, तीसरा घर किसका होता है, बुध का घर होता है, है ना, उधर शनि आ गया और सूर्य आ गए, तो पहली चीज तो क्या हो गया, सूर्य शनि क्या करते हैं, जिंदगी को कलंकित बनाते हैं, झूठे इल्जाम लगते हैं, या तो लोग आपसे कटेंगे, आप लोगों से कटोगे। और बुध के घर पे शनि आ गया तो उसका भी आप इफेक्ट पकड़ोगे कि जिंदगी को एक तरह की बेपैंदे के लोटे जैसे बनाती है। सोचोगे क्या हो क्या का क्या जाएगा, और ये होता है वाकई में। अगर कहते ना हाथ खड़े हो गए ना बाबा, अब मतलब पेनफुल हो रहा है मामला। बताऊं, काले घोड़े की जो पूंछ होती है, काले घोड़े की पूंछ का बाल चाहिए मेरे को, आठ बाल अगर मिल जाए, है ना, जो कि मिल जाते होते हैं। देखो कहाँ पर आपके इर्द गिर्द ऐसे घोड़े वाले वगैरह पता करना पड़ेगा, बैठे बिठाए हाँ हाँ सोचें हो जाएगा चमत्कार। अगर ऐसे होता होता ना चमत्कार तो बात ही क्या थी, फिर फिर हर बंदा ही इतने धक्के नहीं खाता होता, है ना, सिर्फ सोचते और हो जाता। आप समझे? जो चलो वो बाद में बताऊंगी, है ना, एक चीज़ बाद में बताऊंगी, पहले ये सुन लो।
आठ काले घोड़े के पूंछ के बाल लेने आठ आठ ना मिले कोई बात नहीं, जितने मिलते उसको बोलो भाई तू मेरे को एक पूंछ का बाल दे दे, बस बाल ही तो चाहिए <laughs> है ना, कोई ऐसी बात नहीं, पक्का भारी है। क्योंकि कई लोगों की प्रॉब्लम इतनी होती है ना पाशा लोगों, मैं क्या बोलूँ, है ना, ये बोलने करने वाली बात है। एक इंसान ना जब इतनी प्रॉब्लमें आता है ना, अंदर से टूट जाता है है ना, टूट जाता है, क्या करे, मतलब कोई साथ भी नहीं देता फिर, है ना। सब एक एक कहते हैं ना, एक उंगली तो चाहिए होती है कि कोई तो सपोर्ट कर दे, कुछ नहीं होता है ना। तो ये कहीं ना कहीं बनाएगा काम। आठ पूंछ के वो जो काले घोड़े की जो पूंछ के बाल होते हैं, जितने भी जितने मिल जाए उतनी गनीमत है, है ना, ठीक है। लकड़ी के डब्बे में बांध दो, डाल दो, कोई लकड़ी का डब्बा लेके आओ, लकड़ी का होना चाहिए, ठीक है, उसके अंदर डाल दो, ठीक है। शनिवार को कर दो, मैं तो कहती। इसको ना अपने कमरे के अंदर रखे रहो, अपने सिरहाने पे रख दो, मैं तो कहती सिरहाने पे रख दो, मैं तो कहती। अब आपने क्या करना है, इसको 43 डेज तक वहीं पर रहने दो। रहने दिया, हाँ जी रहने दिया। अब आपने क्या करना है, 43 डेज के बाद फोर्टी फोर्थ डे लकड़ी का डब्बा बेशक बाहर कहीं छोड़ के आना है, छोड़ाओ जाकर, लेकिन जो उस घोड़े की पूंछ के बाल हैं उसको जला के सरसों के तेल में उसको मिक्स कर दो और उसको जल प्रवाह कर दो। आपकी कितनी भी कुपित कहते हैं ना जो प्रभाव पड़ रहा है, जो एक हमारे औरा पे वो जो काली पते जमी हुई है ना, लोग हम तक आ पा रहे हैं, हम चीज़ों तक पहुंच पा रहे हैं, होएगा काम हंड्रेड परसेंट। देखो मैं एक आपको बात बताती हूँ, आप मेरे बारे में क्या सोचो क्या नहीं सोचो मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। इसमें से बहुत लोग बकवासें भी करेंगे, है ना, इनको तो क्या चाहिए, हाँ हाँ बस जी पूजा कराओ। इन चीज़ों में बहुत पावर है। आपको प्रॉमिस किया है, आपको बोला है, इलाज मेरे पास बहुत है। आप करने वाले प्रॉपर ढंग से करने वालों, मैं कोई कमी नहीं छोड़नी, सीधी बात। एक और चीज़ आपको बताऊं, शनिवार को करनी है ये, फिर देख लो। छोटी छोटी शीशियाँ ले लो, मतलब है ना, एक ही माप की होनी चाहिए, इस चीज़ का आपने ध्यान देना है। उसके अंदर सरसों का तेल ढक्कन वाली होनी चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखना। उसके अंदर उसको ना आ, मतलब सेम ही मेजरमेंट से सरसों का तेल सबके अंदर भर दो और एक कील उसके अंदर डालकर ढक्कन बंद कर दो।
अब इन शीशियों को अपने सर से सात बार घुमाकर ओम शम शनिश्चराय नमः, ओम शम शनिश्चराय नमः, क्लॉकवाइज ओम शम शनिश्चराय नमः, ऐसे करते करते सात परिक्रमा सात बार उतारा करना है। अब इन एक एक करके सारी शीशियों को, अब इन शीशियों को जाकर जल प्रवाह कर दो। तालाब है, नदी है, नहर है, नो टेंशन, आप कर लो बस, मेरा ये मानना है। एक और चीज़ आपको बताती हूँ, एक चाकू ले लो, चाकू, चाकू के ऊपर आपने बम लिखना है, बम, ब बिंदु, तीन बार। इस चाकू को शनिवार से आपने रोज अभिमंत्रित करना है भैरव बाबा के मंत्रों से। भैरव बाबा का कौन सा मंत्र हमेशा बताया है? ओम बटुक भैरवाय देवी पुत्राय सर्वदुष्ट जन मुख स्तंभन ओम क्राम क्रीम क्रूम ठ ठ ठ हुंग फट स्वाहा, एक सौ आठ बार काजल से लिखना है ये। उसको अभिमंत्रित करके इसको हमने अपने घर पे ही रखना है, अपने घर के वेस्ट डायरेक्शन में। लेकिन इसके साथ रोज आप अभिमंत्रित करोगे, फिर आपको पता है क्या करना है, एक लोहे के कटोरे में सरसों का तेल डाल के उसके अंदर काली उड़द की दाल थोड़ी सी दो तीन दाने डालकर कलावे की बाती बना के, अब आपने क्या करना है, जैसे ये दिया है चाकू तेल के भिगोया रहेगा और अपने साउथ एरिया में आपने जला देना है। लेकिन चाकू जब वो तेल जल जाए तो उसको बेशक साफ कर लो, कोई बात नहीं, फिर उसको किसी भी कपड़े में, सफ़ेद कलर के कपड़े में लपेट कर अपने घर के वेस्ट डायरेक्शन में रख दो। आप की क्या झगड़े बढ़ाता है। लेकिन एक बात बता दूं, शनि जिनका नेगेटिव हो अपने नेचर में भी बड़ा खराबी करता है। हाँ तू है कौन, मैं तेरे को देख लूंगा, मतलब आप समझे, दुनिया गलत है, हमेशा कंसल्टेशन में भी समझाती हूँ, दुनिया चलो मान ली पैदा ही गलत हुई है, लेकिन आप भी अपने नेचर में भी तो खराबी लाते हो ना। फिर नहीं मैडम हम कंट्रोल नहीं कर पाए, अरे आप कंट्रोल नहीं कर पाए, ग्रह बोलेगा मैं कंट्रोल नहीं कर पाया। चमत्कार ऐसे थोड़ा होता है, अपने में चमत्कार बनोगे तो चमत्कार होएगा ना। आप तो सौदेबाजी, भगवान को भी पूछोगे तो सौदेबाजी करके उनकी छवि ले लो ना, वो कैसे है। हम फरिश्ता, angel number this this this, हाँ हाँ, angel is with me. No no, angel is not with you, you have to become that angel to to get that support of the angel.
Otherwise I don't want to give you any false hope really आप समझे? और जिस दिन वो दुनिया देख ली और भूल ही जाओ, ये चीज़ें वो कैसे होएँगी नहीं पता, होएँगी पता है, समझे? चलो, एस्ट्रो वास्तु प्रोफेशनल कोर्स की रजिस्ट्रेशन ऑन है, व्हाट्सएप करना, मैं कॉल नहीं उठाती। वास्तु कंसल्टेशन के लिए मेरी फीस है, है ना? लोग अपना मैप भेज देते हैं, घर का फ्लोर प्लान, हाँ जी read it, why read it? <laughs> Don't do this, this is my work profession, I also have thousands and thousands of responsibilities, you have to respect this, right? Okay, channel को सब्सक्राइब करो, मेरा दिल अपने दिल से जोड़ दो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, इसलिए करो सबकी जिंदगी ठा हो जाए। ओके then, bye bye, नमस्कार।